मिलॉर्ड, आज हमारी अदालत में मौजूद हैं रेलवे विभाग के एक आला अधिकारी। आप आला हैं?
जी नहीं, मैं लाला हूँ।
हाँ तो लाला जी, सबसे पहले तो आप अदालत को यह बताइए कि क्या कभी फ्यूचर में ट्रेनें टाइम पे आएंगी या नहीं आएंगी?
नहीं नहीं, आएंगी आएंगी, जब ट्रेनें टाइम पर जाएंगी।
हैं? देखिए लाला जी, आपके ऊपर यह भी इल्जाम है कि आपकी काम चोरी की वजह से एक आम आदमी को यह तक याद नहीं है कि उसने आखिरी बार ट्रेन की सीट पर कब सुकून से बैठकर सफर किया था।
दरअसल आम आदमी को सुकून है कहाँ, आप बताइए। अब उसे ट्रेन में चाहे बैठने को मिल जाए या लेटने को मिल जाए।
देखिए, आप पर यह भी इल्जाम है कि एक आम आदमी को कंफर्म टिकट नहीं मिलता जबकि ट्रेनें खाली जाती हैं।
ये क्या बकवास कर रहे हैं आप? ट्रेनें खाली जाती हैं, कौन खाता है ट्रेनों को? आप 50 ग्राम ट्रेन खा के दिखाइए, आपके दांत निकल के भंगार बन जाएंगे। बकवास करते हैं लोग।
हैं? मिलॉर्ड, आज हमारी अदालत में मौजूद हैं एक शराबी मस्त कलंदर जी। हेलो
हेलो,
अरे मैं हेलो हाय वाला हेलो नहीं बोल रहा हूं, ऊपर आओ।
मैं नहीं आऊंगा, तुम लोग मारोगे।
अरे वो बाद में पुलिस मारेगी, हम नहीं मारेंगे। खड़े हो जाओ, सम, संभल के। हाँ तो मस्त कलंदर जी, आपके ऊपर सबसे पहला इल्जाम यह है कि आप कल बहुत सारी शराब पीने के बाद गटर में गिर गए थे।
ये सब गलत संगत का असर है।
हैं?
मेरा उठना बैठना आजकल सब गलत लोगों में हो गया है। हम चार लोग थे कल, एक मैं, तीन वो लोग।
हम्म हम्म
अब वो तीनों पीते नहीं थे, मुझे एक अकेले को पूरा का पूरा खंबा अकेले पीना पड़ा।
अरे तो आप इतनी शराब पीते क्यों हैं? आपको पता है शराब कितनी खराब चीज है? अगर कोई इसे पैर से भी छू दे तो वो आदमी सीधा नर्क में जाता है।
हाँ, इतनी पवित्र चीज को अगर कोई पैर से छुएगा तो नरक में ही तो जाएगा। हेलो
हैं? मिलॉर्ड, आज हमारी अदालत में मौजूद है एक lover boy. Hello
Hello uncle.
Uncle, देखो तुम पर सबसे पहला इल्जाम यह है कि तुम्हारी गर्लफ्रेंड तुम्हें बेबी बुलाती है। और कहां से लगते हो बेबी? इतने बड़े बेबे हो चुके हो।
अरे अंकल आपने सुना नहीं, दिल तो बच्चा है जी, थोड़ा कच्चा है जी।
तुम्हारा कहना है कि तुम्हारी गर्लफ्रेंड का भाई तुम्हारे लिए कुछ भी करेगा, क्या तुम उसे धमकाते हो?
No sir, it's very simple. आपने गाना नहीं सुना? लव के लिए सारा कुछ भी करेगा, वो मेरा साला है सर।
तुम्हारी गर्लफ्रेंड का यह कहना है कि तुम उसके लिए ताजमहल नहीं बनवा सकते, क्या यह बात सच है?
It's wrong uncle.
She just kidding.
है?
ताजमहल तो मैं भी बनवा सकता हूं, पर you know Taj Mahal कब बना था? मुमताज के मरने के बाद। I am also waiting.
देखो, तुम पर अगला इल्जाम यह है।
अंकल जल्दी पूछो, जल्दी।
क्यों?
मुझे वैलेंटाइन पार्टी में जाना है।
देखो, तुम्हारी गर्लफ्रेंड का यह भी कहना है कि तुम उसके लिए चांद तारे तोड़कर नहीं ला सकते।
अभी ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर को मेरी बिल्डिंग में बड़ा सा क्रिसमस ट्री लगाया गया। मैं रात को तीन बजे गया, उस ट्री से सारे तारे तोड़ लाया और मैंने गर्लफ्रेंड को भेज भी दिया। She just kidding.
तुम्हें देखकर मुझे लगता है कि तुम्हारी प्रेम कहानी कभी भी इतिहास के पन्नों में नहीं लिखी जाएगी।
Uncle you are wrong. मेरी प्रेम कहानी ऑलरेडी लिखी जा चुकी है।
हैं?
या जब से मेरी प्रेम कहानी चल रही है उसके बाद कॉलेज में मैंने जितने भी एग्जाम दिए हैं उन सब में मैंने प्रेम कहानी लिखी है। अंकल आपने मेरा टाइम खराब किया ना, now you only help me out.
क्या? बताओ बताओ।
अंकल आज वैलेंटाइन है ना, मेरी तरफ से फ्लावर घर जाकर लवलीना को दे दीजिएगा।
कोई बात नहीं, दे दूंगा। Happy Valentine Day.
Happy Valentine.
मिलॉर्ड, आज हमारी अदालत में मौजूद हैं मिस्टर रुख रुख खान। आपके ऊपर सबसे पहला इल्जाम यह है कि आपने अपनी फिल्म रा वन को हाँ बुरी नजर से बचाने के लिए अपने प्रोडक्शन हाउस का सहारा लिया, वो कैसे?
करेक्ट। मैंने अपने ऑफिस के बाहर रेड चिलीज लटका रखी हैं और ये लाल मिर्ची हमें बुरी नजर से बचाए।
देखिए, आपका यह भी कहना है कि बहुत सारे लोगों की वजह से आपको बहुत जोर का फटका लगा है, वो कैसे?
या करण आजकल हर ऐरे गहरे नत्थू खैरे के साथ खुलेआम कॉफी पी रहा है, हर नए नए लौंडों के साथ फिल्में बना रहा है। यहां तक कि कैशराज की अगली फिल्म में मैं नहीं बल्कि आमिर है। तो मुझे तो जोर का फटका लग नहीं था। हम्म।
देखिए, आपकी ईपीएल टीम पर भी ये इल्जाम है कि वो डे मैच कभी नहीं जीतती, ऐसा क्यों?
एवरीबॉडी नोज कि मेरी टीम का नाम है कोलकाता नाइट फाइटर्स। अरे तो हम नाइट के ही मैच जीतेंगे ना, अरे डे में तो इंटरेस्ट भी नहीं।